गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में कनिष्क प्रथम के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, कनिष्क प्रथम है ये कुषाण वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था, ठीक है। और इसके काल में बहुत से परिवर्तन हुए थे और सांस जो सांस्कृतिक और जो समाज है इनमें भी काफ़ी परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं तथा स्थापत्य कला में भी उन्नति हुई थी, ठीक है। तो कुषाण वंश के बारे में हमने काफ़ी कुछ पहले भी पढ़ लिया है, जैसे कुषाण वंश की जानकारी के स्रोत है, समाज एवं संस्कृति है, कुषाण साम्राज्य का पतन है, परवर्ती जो कुषाण शासक है, इन सब के बारे में हमने बहुत अच्छे से पहले वाले वीडियोज़ में पढ़ा था। तो आप प्ले लिस्ट में जाके ये सब देख सकते हैं। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि आपने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी हमारे वीडियो में जो दी गई इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और जो भी हमारी इन्फॉर्मेशन होती है वीडियोज़ में वो सारी परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन होती है। तो देखिएगा, पढ़ते हैं कुषाण वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कनिष्क। विम कडफिसेस के बाद कुषाण शासन की बागडोर कनिष्क के हाथों में आई। कनिष्क निश्चित रूप से भारत के कुषाण राजाओं में सबसे महान है। उत्तरी बौद्ध अनुश्रुतियों में उसका नाम प्रभामंडल से युक्त है। उसके लगभग बारह अभिलेख तथा बहुसंख्यक स्वर्ण एवं ताम्र मुद्राएं प्राप्त हुई हैं। ये हमने जो कुषाणों के सिक्के थे उनके उनमें पढ़ा था। और बौद्ध साहित्य, अभिलेख तथा सिक्कों के आधार पर हम कनिष्क के बारे में जान सकते हैं। कनिष्क की उत्पत्ति, वंश तथा प्रारंभिक जीवन अंधकारपूर्ण है। यह भी स्पष्ट नहीं है कि पूर्ववर्ती कडफिसेस राजाओं से कनिष्क का कोई संबंध था अथवा नहीं। स्टेन कोनो जैसे कुछ विद्वानों की धारणा है कि कनिष्क यू-ची की छोटी शाखा से संबंधित था तथा भारत में खोतान से आया था। इसी प्रकार कनिष्क की उत्पत्ति तथा वंश परंपरा पूर्णतया अनुमान परक ही है, ठीक है ना, कि भाई हम पूरा वैसे निश्चित तौर से नहीं कह सकते। हाल ही में उत्तरी अफगानिस्तान के रवाता नामक स्थान से कनिष्क का एक लेख मिला है जिसमें उसकी वंशावली दी गई है। लेख में कनिष्क की उपाधि देवपुत्र मिलती है तथा इसमें उसे विम कडफिसेस का पुत्र कहा गया है।
उसे साकेत, कौशांबी, पाटलिपुत्र आदि का विजेता बताया गया है। कनिष्क द्वारा संवत परिवर्तन का भी उल्लेख है। यदि इस लेख को प्रमाणित माना जाए तो कनिष्क की वंशावली संबंधी विवाद समाप्त हो जाएगा। राज्यारोहण की तिथि देखिएगा कनिष्क प्रथम की। कनिष्क के राज्यारोहण की तिथि का अब तक पता नहीं लग सका है, जिसके परिणाम स्वरूप कनिष्क के राज्यारोहण की तिथि का निर्धारण भारतीय इतिहास का सर्वाधिक विवादास्पद प्रश्न रहा है। कनिष्क की तिथि की समस्या पर विचार करने के लिए 1913 तथा 1960 ईस्वी में लंदन में दो अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किए गए। द्वितीय सम्मेलन में आम सहमति अठहत्तर ईस्वी के पक्ष में ही बनी। इसके समापन भा, भाषण में ए.एल. बाशम ने कनिष्क के राज्यारोहण की तिथि अठहत्तर ईस्वी में रखने के पक्ष में एक नया तर्क प्रस्तुत किया। इसके अनुसार कनिष्क की तिथि अठहत्तर ईस्वी न मानने की स्थिति में ये बता सकना कठिन होगा कि कंधार गंधार तथा पंजाब में किस संवत का प्रचलन था। हमें संपूर्ण उत्तर तथा उत्तर पश्चिमी भारत में जो दीर्घकाल तक शक कुषाणों की अधीनता में थे, शक संवत के प्रचलन का प्रमाण मिलता है। मात्र उपरोक्त दो प्रदेशों में ही इसका प्रचलन नहीं मिलता। किंतु यदि कनिष्क के लेखों की तिथि को शक संवत से समीकृत कर दिया जाए तो हमें पंजाब और गंधार में संवत का अभाव नहीं दिखाई देगा। ठीक है, तो कनिष्क के युद्ध तथा विजय, साम्राज्य तथा कनिष्क का शासन ही हम आगे के वीडियोज में आपको पढ़ाएँगे। ठीक है, अब देख देखते हैं हम कनिष्क का अंत। कनिष्क के अंतिम दिनों के विषय में हमें निश्चित रूप से जानकारी नहीं मिलती है। संस्कृत तथा बौद्ध ग्रंथों के चीनी अनुवाद में उसकी मृत्यु संबंधी जो अनुश्रुति सुरक्षित हैं, उससे पता चलता है कि उसकी अतिशय लोलुपता, निर्दयता तथा महत्वाकांक्षा से प्रजा में भारी असंतोष फैल गया था। निरंतर युद्धों के कारण उसके सैनिक तंग आ चुके थे तथा उसके विरुद्ध एक विद्रोह उठ खड़ा हुआ। एक बार जब वह उत्तरी अभियान पर जा रहा था, मार्ग में बीमार पड़ा। उसी समय उसके सैनिकों ने उसका मुंह ढक ढककर उसे मार डाला था। कनिष्क ने कुल तेईस वर्षों तक राज्य किया। यदि हम उसके राज्यारोहण की तिथि अठहत्तर ईस्वी माने तो उसके अनुसार उसकी मृत्यु 101 ईस्वी के लगभग हुई। अब देखते हैं कनिष्क का मूल्यांकन। कनिष्क की उपलब्धियों को देखते हुए हम उसे भारतीय इतिहास के महान सम्राटों में स्थान दे सकते हैं। वह एक महान विजेता, साम्राज्य निर्माता तथा विद्या एवं कौश, कला कौशल का उदार संरक्षक था। गंगा घाटी में एक साधारण क्षत्रप के पद से उठकर उसने अपनी विजयों द्वारा एशिया के महान राजाओं में अपना स्थान बना लिया था। वह एक कुशल सेनानायक तथा सफल शासक था। अशोक के समान उसने भी बौद्ध धर्म के प्रचार में अपने साम्राज्य के साधनों को लगा दिया था। उत्तरी बौद्ध अनुश्रुतियों में उसका वही स्थान है जो दक्षिणी बौद्ध परंपराओं में अशोक का है।
वह कभी भी धर्मांध अथवा धार्मिक मामलों में असहिष्णु नहीं हुआ तथा बौद्ध धर्म के साथ साथ दूसरे धर्मों का भी सम्मान किया। इस प्रकार कनिष्क में चंद्रगुप्त जैसी सैनिक योग्यता तथा अशोक जैसा धार्मिक उत्साह देखने को मिलता है। कनिष्क एक विदेशी शासक था, फिर भी उसने भारतीय संस्कृति में अपने को पूर्णतया विलीन कर दिया था। उसने भारतीय धर्म, कला एवं विद्वता को संरक्षण प्रदान किया। इस प्रकार कनिष्क ने मध्य तथा पूर्वी एशिया में भारतीय संस्कृति के प्रवेश का द्वार खोल दिया था। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने कनिष्क महान के बारे में जानकारी प्राप्त की और आगे के वीडियोज़ में हम कनिष्क प्रथम का साम्राज्य विस्तार है, उसके द्वारा किए गए युद्ध और विजय है, उनके बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age पे।